नमस्कार, आज फिर मैं आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत एक patra lekhan लेकर आया हूँ। यह पत्र अनौपचारिक पत्र के अंतर्गत आता है। तो ये प्रश्न CBSE board Hindi course A 2015 set number तीसरा था, ठीक, और इस आउटसाइड दिल्ली और टर्म टू। तो प्रश्न इस प्रकार से पूछा गया था, अपने प्रिय मित्र को पत्र लिखकर धन्यवाद दीजिए कि आड़े वक्त में उसने किस तरह आपका साथ दिया। ठीक, तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्रश्न को ठीक से पढ़कर समझ लेंगे और दो चीज़ें जानेंगे। एक तो ये कि पत्र लिखना किसे है और पत्र का विषय क्या है। तो देखो, पत्र किसको लिखना है, अपने मित्र को, और किस चीज़ पर लिखना है कि आड़े वक्त यानी मुसीबत के समय उसने आपका साथ दिया। ठीक, ये बात समझ में आ गई। अब क्या करेंगे, हम सबसे पहले लिखेंगे उत्तर। उत्तर लिखने के बाद लिख देंगे आड़े वक्त में साथ देने वाले मित्र को पत्र। अगर इतना ना लिख पाओ तो सिर्फ इतना लिख दो, मित्र को पत्र। अगर ये भी ना आए तो सिर्फ लिख दो patra lekhan. ठीक है, फिर उसके बाद हम एक लाइन छोड़ देंगे और उसके बाद लिखेंगे पता। पता हमने लिख दिया का खा गा इक्कीस ई, फिर कॉमा लगा दो, पटेल नगर आगरा। तो ये का खा गा यानी आप कोई भी काल्पनिक पता लिख सकते हो। फिर उसके बाद उसके ठीक सामने हमने दिनांक लिख दी तेरह मई 2000 और ये दो एक्स बना दिए, क्योंकि परीक्षा में सही दिनांक या वर्ष नहीं लिखा जाता तो हमने एक्स बना दिया, तो क्या हो गया, वर्ष छिप गया। आप चाहें तो इस दिनांक को इसके पता के नीचे भी लिख सकते हैं, या इसके सामने लिख दें या फिर इसके नीचे लिख दें, जो ठीक लगे, दोनों ही सही होते हैं। फिर उसके बाद हम एक लाइन छोड़ के लिख देंगे प्रिय मित्र दीपक, आप तो किसी का भी नाम लिख सकते हैं। फिर एक लाइन छोड़ दिया, तो लाइन इसीलिए छोड़ते हैं, इससे क्या होता है, सारी चीज़ें बहुत ही स्पष्ट दिखाई देती हैं। उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहता है जिनकी हैंड राइटिंग ठीक नहीं है। जिनकी हैंड राइटिंग ठीक है तो उन्हें इन लाइनों को छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा कोई नियम नहीं कि लाइन छोड़ना है, वो तो हम सिर्फ आकर्षक और साफ सुथरा दिखे इसलिए छोड़ देते हैं। ठीक है, फिर आगे, प्रिय मित्र, आशा करता हूँ कि आप कुशल मंगल होंगे। आपकी दुआ से मैं भी ठीक हूँ। आगे समाचार यह है कि आपने मुसीबत के समय जो सहयोग किया था उसके लिए तुम्हारा हृदय से धन्यवाद। आज के समय में कोई किसी की मुसीबत में आसानी से मदद नहीं करता है। मुझे याद है कि किस तरह से गंभीर बीमारी होने पर आपने आर्थिक और मानसिक रूप से सहयोग किया था। आपने अपने काम को महत्व न देकर मेरी सेवा में अपना कीमती समय खर्च कर दिया। आपने मेरे लिए कई मुसीबतों का सामना किया, परंतु मेरा साथ नहीं छोड़ा। आपने परिवार के शुभचिंतक की तरह एक सच्चे मित्र का परिचय दिया। आज मैं जो स्वस्थ होकर अपने परिवार के साथ सुखी हूँ तो आपकी वजह से, तो उसकी वजह आप ही हैं। आपको पुनः धन्यवाद। शेष बातें मिलने पर आपका साथ हमेशा मिलता रहे। फिर एक लाइन छोड़ देंगे और लिख देंगे आपका प्रिय मित्र काखागा। ठीक, तो इस तरह से ये पूरा पत्र हो जाएगा। अब पूरा पत्र कैसा दिखाई देता है इसको और देख लेते हैं। जब पूरा पत्र लिख लेंगे तो कुछ इस प्रकार से हमें दिखाई देगा। अब पत्र लिखते समय कौन-कौन सी सावधानी रखें। एक तो इसको क्या करेंगे, हम फॉर्मेट में लिखेंगे। अगर औपचारिक पत्र है तो औपचारिक प्रारूप में लिखेंगे, और अगर अनौपचारिक है तो अनौपचारिक प्रारूप में हम लिखेंगे पत्र के। ठीक, अब जो हम ये पत्र लिखते हैं इसमें किसी प्रकार की गलतियां ना हो तो उसके लिए क्या करेंगे, आप हमेशा ऐसे ही शब्दों का प्रयोग करना जो आप आसानी से सरल सही लिख सकते हो। जो कठिन और मुश्किल लगते हैं उन शब्दों का प्रयोग बिल्कुल ना करें। तो इस तरह से आपके नंबर भी नहीं कटेंगे। ठीक, अब इसका फिर क्या करेंगे, आप इस पत्र को देखकर एक से दो बार लिखेंगे और फिर बाद में बगैर देखकर लिखेंगे और फिर मिलान कर लेंगे, जो कमी रह जाएगी उसको हम सुधार लेंगे। अगर हफ्ते में आप केवल एक घंटे सिर्फ इस तरह से या आधे घंटे पत्र का अभ्यास करेंगे तो निश्चित तौर में आप पत्र लिखना सीख जाएंगे। अगर आपको किसी भी विषय पर ऐसा पत्र हो जो महत्वपूर्ण लगता हो और वो आपको लिखने ना आ रहा हो या आपको लिखने में कठिनाई, तो हमें कमेंट करके उसे लिखकर भेज दीजिएगा और बताइएगा कि आपको पत्र में क्या समस्या आती है और आपने पत्र लिखना कितने दिनों में सीखा। तो फिर आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।